सो गेज पहसे मैं भी ब्रिच पे नहीं चड़ पाता था उसके बाद मैंने काफी ताजी कोचे स्कुरिए उसके बाद मुझे पता चला कि मैं क्या गलती कर रहा था जिसके से ब्रिच पे नहीं चट़ पा रहा था तो सेम वही गलती गाईज, आप लोग भी कर रहे हैं, इसलिए आप लोग भी ब्रेज पर नहीं चाड़ पा रहे हो, अगर आप लोग ये पहलग पता चल जाएगा कि आप लोग क्या गलती कर रहे हो, उसके बाद फिर आप लोग इजली ब्रीज पर चार्ज होगे, तो सबस् या इस वाली पोजीशन को भी क्रॉस ना कर पारते हो ठीक है तो इसको भी यहां पर जली से डीटेल में बता देता हूं तो इस पर चड़ने के लिए आपको एकदम सीधे रहना है ठीक है एकदम जंप आपको एकदम सीधा उसी डिरेक्शन में होके करना है जहां पर आप परतल लोग गयज 99% लोग फेल हो जाते हैं तो इसी वाली स्टेप में आप लोगों को यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखना है और उसी पोजीशन में आना है जहां पर मैं आकर दिखाने वाला हूं आप सेम इसी पोजीशन में कैसे आएंगे तो यहां पर मैं आपको है लेट हैं राइड साड यहां पर आप लेखना है तब ही आप बदेखना हुआ अपको अपकर लेखना है जिस लोकेशन में खड़ा हुआ हूं उसके बात आप आगे की और करना है कि बहुत साहे लोग एक डम मतलब लेटर साइड में इयो के जंब कर देते तो उपर लड़ बढ़ से अधिकर आपको आगे की और ऐसे देखना me उसके बाद आपको जंप करने के साथ साथ आपका होता है उसके साथ आपको जिट्रीक आगा की और करना साथ में जंब करना दोनौं चीज आप साथ हमें करेंगे तब आप जंप करके इस ग्रिप करके ऊपर चड़ जाएंगे ठीक है तो अभी आप ध्यान से आप देखिए मैं यहां पर कैसे चड़ने वाला हूं तो जिस पोजिशन में आपको बताया है वह एम वाले टिक जो एम वाला मेरा डॉट रहता है औ और उसके बाद आपने जो मेरा हेट के ऊपर जो दो निसान देखे ठीके वह निसान को आपको सेम उसी पोजिशन में रखना है और आप बिल्कुल सेम मेरे ही लोकेशन पर आजाएंगे उसके बाद गयजा भी इस तरह चड़ जाएंगे लेट साइब जा सकते हैं राइट स का स्विशन निकालने के बाद आप लोग भी उसी गलती को यहां पर अगर फिक्स कर लेंगे जैसा मैंने बताया आइधिंग्स बहुत इस गलती को आप फिक्स कर लेंगे उसके बाद बहुत ही आसानी से आप बिरिच पर चढ़ जाएंगे आइधिंग इस वीडियो को में तब तक लिए थैंक्स पर वाचिंग बाई